हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AKS LAW Classes में। आज हम फिर आपके लिए लेकर आए हैं U.P. Land Laws के mcq क्वेश्चन part-7। इससे पहले हमने पार्ट फर्स्ट से लेकर के पार्ट सिक्स तक क्वेश्चन सॉल्व करवा दिए हैं, उन्हें आप ज़रूर देखें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहुंचती रहे। और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर भी करें, जिससे और भी स्टूडेंट्स वीडियो का लाभ उठा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 119, खतौनी का उद्देश्य एक स्थायी अभिलेख के रूप में वर्णन लिखना होता है। ऑप्शन ए फसल का, ऑप्शन बी जोतदारों का, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों का, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी जोतदारों का। क्वेश्चन नंबर 120, उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम 1901 की किस धारा के अंतर्गत कलेक्टर एक किसान बही पासबुक तैयार कराएगा? ऑप्शन ए धारा 25 के अंतर्गत, ऑप्शन बी धारा 26 के अंतर्गत, ऑप्शन सी धारा 33(1 के अंतर्गत, ऑप्शन डी धारा 40 के अंतर्गत। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी धारा 33(1 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 121, उत्तर प्रदेश राजस्व अधिनियम 1901 की धारा 31 के अनुसार बनाया गया रजिस्टर प्रत्येक कितने वर्ष के पश्चात संशोधित किया जाएगा? ऑप्शन ए 5 वर्ष बाद, ऑप्शन बी 10 वर्ष बाद, ऑप्शन सी 12 वर्ष बाद, ऑप्शन डी 15 वर्ष बाद। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 5 वर्ष बाद। क्वेश्चन नंबर 122, धारा 171 के अंतर्गत अंतिम उत्तराधिकारी है कौन? ऑप्शन ए बहन का पुत्र, ऑप्शन बी भाई का पुत्र, ऑप्शन सी पिता के पिता के पुत्र का पुत्र, ऑप्शन सी माता की माता का पुत्र। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पिता के पिता के पुत्र का पुत्र। क्वेश्चन नंबर 123, उत्तर प्रदेश राजस्व अधिनियम 1901 की धारा 25 में जिले में किसकी नियुक्ति के संबंध में विधान बनाती है? ऑप्शन ए लेखपाल, Option B tehsildar, option C collector, option D कानून गो। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी कानून गो। क्वेश्चन नंबर 124 उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम 1901 की कौन सी धारा वादों के एकीकरण के संबंध में प्रावधान करती है? ऑप्शन ए धारा एक सौ इक्यानवे, ऑप्शन बी धारा एक सौ बानवे ए, ऑप्शन सी धारा एक सौ तिरानवे, ऑप्शन डी धारा 200। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा एक सौ बानवे ए। क्वेश्चन नंबर 125 उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन तथा भूमि सुधार अधिनियम के अंतर्गत परित्याग शब्द से तात्पर्य है। ऑप्शन ए जोत को परती छोड़ देना, ऑप्शन बी धारित भूमि का प्रयोग न करना, ऑप्शन सी जोत को पूर्ण रूप से त्याग देना, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 126 उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन तथा भूमि सुधार अधिनियम 1950 की धारा तिहत्तर संबंधित है। किससे? ऑप्शन ए पुनर्वास अनुदान प्राप्त करने का प्रार्थना पत्र से, ऑप्शन बी पुनर्वास अनुदान की धनराशि का निर्धारण से, ऑप्शन सी पुनर्वास अनुदान पाने के अधिकारी से, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पुनर्वास अनुदान पाने के अधिकारी से। क्वेश्चन नंबर 127 उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन एवं भूमि सुधार अधिनियम 1950 की विशेषता क्या है? ऑप्शन ए जोत की सुरक्षा, ऑप्शन बी जमींदारी प्रथा का अंत, ऑप्शन सी भूमि के जमाव पर प्रतिबंध, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 128 खतौनी में किसकी अशुद्धि या उपेक्षा में सुधार के लिए प्रार्थना पत्र दिया जाएगा? Option A collector, option B SDM, option C tehsildar, option D नायब तहसीलदार। तो इसका सही उत्तर है option C tehsildar. Question number 129 Uttar Pradesh भूमि राजस्व अधिनियम की धारा 214 के अंतर्गत शिकायत किए जाने वाले आदेश के पारित होने की दिनांक से कितने दिन बीत जाने पर कोई अपील नहीं हो सकती सिवाय अन्यथा उपबंधों के? ऑप्शन ए तीस दिन, ऑप्शन बी साठ दिन, ऑप्शन सी नब्बे दिन, ऑप्शन डी एक वर्ष। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तीस दिन। क्वेश्चन नंबर 130, कोई न्यायालय या अधिकारी जिसने भू राजस्व अधिनियम के अंतर्गत किसी कार्रवाई में कोई आदेश पारित करता है, में भूल सुधार कर सकेगा। ऑप्शन ए तीस दिन के अंदर, ऑप्शन बी साठ दिन के अंदर, ऑप्शन सी नब्बे दिन के अंदर, ऑप्शन डी नौ माह के अंदर। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नब्बे दिन के अंदर। क्वेश्चन नंबर 131, भू राजस्व अधिनियम के तहत आयुक्त अपना न्यायालय किस स्थान पर लगा सकता है? ऑप्शन ए खंड में, ऑप्शन बी राज्य में, ऑप्शन सी खंड तथा राज्य दोनों में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए खंड में। क्वेश्चन नंबर 132, धारा एक सौ सत्तावन ए ए के अंतर्गत एक अनुसूचित जाति का व्यक्ति भूमि हस्तांतरित किस क्रम में कर सकता है? सही क्रम बताइए। तो इसमें हमें इसका सही क्रम बताना है। तो इसमें पहले हमें दिया है सीमांत किसान, सेकंड दिया है भूमिहीन कृषि मजदूर, थर्ड दिया है छोटे किसान, फोर्थ दिया है पंचायत क्षेत्र से लगे गांव के नागरिक। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, यानी पहले सेकंड जो है हमारा भूमिहीन किसान आएगा, फिर दूसरे नंबर पे दिया गया है सीमांत किसान, वो आएगा, थर्ड पर आएगा छोटे किसान एंड फोर्थ पर पंचायत क्षेत्र से लगे गांव के नागरिक। तो इस हिसाब से हमारा सेकंड ऑप्शन यानी बी सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 133, उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश भूमि व्यवस्था अधिनियम 1950 का अधिनियम नंबर है। ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश अधिनियम संख्या एक सन 1950, ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश अधिनियम संख्या दो सन 1950, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश अधिनियम संख्या एक सन उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश अधिनियम संख्या दो सन उन्नीस सौ इक्यावन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश अधिनियम संख्या एक सन उन्नीस सौ इक्यावन। क्वेश्चन नंबर 134, यूपीजेडए अधिनियम में दिए गए उपबंधों के सिवाय कोई भूमिधर अपनी जोत से बेदखल नहीं किया जाएगा। यह घोषित है किस धारा के अंतर्गत? ऑप्शन ए धारा एक सौ सत्तानवे, ऑप्शन बी धारा एक सौ अट्ठानवे।
ऑप्शन सी धारा एक सौ निन्यानवे, ऑप्शन डी धारा 200। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी धारा एक सौ निन्यानवे। क्वेश्चन नंबर 135, उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश अधिनियम की धारा 123 बी के अंतर्गत गाँव सभा की भूमि के अध्यासन के लिए दंड हो सकता है। ऑप्शन ए एक वर्ष तक का कारावास, ऑप्शन बी दो वर्ष तक का कारावास, ऑप्शन सी तीन वर्ष तक का कारावास, ऑप्शन डी छः माह तक का कारावास। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तीन वर्ष तक का कारावास। तो हमने अब तक U.P. Land Law के 135 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। आगे भी हम आपके वीडियो लाते रहेंगे। आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब भी कराएं। एग्ज़ाम देने जाने से पहले हमारे वीडियो में जितने भी पार्ट्स हमने अपलोड किए हैं उन सभी पार्ट्स को ज़रूर से देख करके जाएं, जिससे आपका अच्छे से रिवीजन हो, आप अच्छे मार्क्स ला सकें। Thank you so much.